नमस्कार, स्वागत है आपका newz world india में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। विधानसभा चुनाव से पहले ही सैफी समाज ने चुनाव में अपनी भागीदारी को लेकर कमर कस ली है। बाकायदा मेरठ के हापुड़ रोड स्थित एक भवन में सैफी समाज ने बड़ी बैठक का आयोजन किया, जिसमें सैफी समाज ने 2022 के आगामी विधानसभा चुनाव में अपनी मजबूत स्थिति करने की मांग की। सैफी समाज ने सभी पार्टियों से अपील की है, साथ ही चेतावनी भी दी है, अगर उनकी अनदेखी की गई तो वो चुनाव का बहिष्कार कर देंगे। इसी को लेकर हमारे संवाददाता मनोवर चौहान ने सैफी समाज के जिम्मेदार लोगों से बातचीत की, आप भी सुनिए।
सैफी समाज चुनाव में किस तरीके की भागीदारी चाहता है और किस तरीके की भागीदारी इनको मिलती है और क्या इनकी रणनीति है, इस बात को लेकर के आज तमाम समाज के लोगों ने चर्चा की है। एक बड़ा आयोजन किया गया है। मेरे साथ तमाम लोग मौजूद हैं, बारी बारी से इनसे बात करेंगे, जानेंगे आखिर ये क्या, ये चाहते क्या हैं। सबसे पहले आ, आपका स्वागत है newz world india में। आ, अपना नाम बताइए, परिचय दीजिए और बताइए कि किस मुद्दे को लेकर के आप मीटिंग कर रहे हैं, क्योंकि चुनाव आगामी दो हज़ार बाईस भी सर पर है और, और, और जो त्रिस्तरीय चुनाव है चल रहा है, पंचायत चुनाव।
मैं हसीन अहमद सैफी, सैफी संघर्ष समिति राष्ट्रीय अध्यक्ष। बड़ी शर्म की बात है कि काफ़ी कई दस दशकों से जो है हमें अनदेखे करा जा रहा है। हमारी जो उत्तर प्रदेश में ना कहें तो हम पूरे देश के अंदर हमारी अगर गिनती गिनेंगे तो दो से चार परसेंट हम लोग बैठेंगे। लाखों करोड़ों की तादाद में हमें हमें टिकट नहीं दिए जाते, हमारी भागीदारी नहीं दी जाती। हमें पार्टी के अंदर हमारे काफ़ी लोग राजनीति कर रहे हैं, बसपा, सपा, कांग्रेस, सभी पार्टी से हमारे लोग राजनीति कर रहे हैं, फिर भी हमारी अनदेखी की जाती है। अभी पिछले चुनावों में भी हमने जो है बहुत बहिष्कार किया था काफ़ी पार्टियों का, और हम 2020 में भी चाहेंगे कि हमारे नुमाइंदे हमारी जो राजनीति कर रहे हैं, हम एक सामाजिक आदमी, हमें कोई चुनाव नहीं लड़ना है। हमारे जो राजनीति कर रहे हैं किसी भी पार्टी से हो, वो समाजवादी से हो, कांग्रेस से हो, बसपा से हो, बीजेपी से हो या और दिगर दिगर बहुत सारी पार्टियां हैं, हम चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो है परसेंटेज रखी जाए हमारी, क्योंकि हम जो है जिताने और हराने का काम हम हमारी वोट करती हैं। हम अगर चाहेंगे कम से कम उत्तर प्रदेश की जो है तीस से चालीस सीटें हमारे हाथ में हैं, हमारे समाज की इतनी वोटें हैं कि हम उसको पलटने का काम करते हैं। मैं सभी राष्ट्रीय अध्यक्षों से जो जो पार्टी के हैं, आपके चैनल के माध्यम से अपील करता हूं कि जो भी हमारी पार्टी के, जिस पार्टी के भी लोग हमारी राजनीति कर रहे हैं, उन्हें तवज्जो दी जाए, उनको टिकट दिए जाएँ और हम उसी, हम अपने सैफी समाज को लड़ाएंगे। जो पार्टी सबसे पहले हमारा ये पहल करेगी, हमारे समाज के लोगों को टिकट देने का पहल करेगी, हम पूरे उत्तर प्रदेश में उसे हमारा समाज जो है, हमारी समिति जो है उसे चुनाव लड़ेगी।
तो बिल्कुल ये सीधे तौर पर बात देखी जाए तो आरक्षण की मांग कर रहे हैं। अच्छा, ये बताइए कितना आरक्षण आप लोग चाहते हैं और पूर्व में अगर देखा जाए चुनाव में कितने लोग आपके आए हैं, कितनी जनसंख्या उत्तर प्रदेश में सैफी समाज की?
देखिए, सैफी समाज की मैं प्रदेश लेवल पर प्रतिनिधित्व करता हूँ। मैंने अब तक के अपने जीवन काल में जो देखा है, हमारा सैफी समाज हर गांव, हर मोहल्ला, हर शहर में हमेशा समाज सेवा में लगा रहता है, लेकिन हमारे समाज की हमेशा अनदेखी करी गई है। हम चाहते ये हैं कि हमारे समाज की जितनी परसेंटेज हमारे प्रदेश में है, उतना परसेंटेज हमें अब और हमेशा प्रतिनिधित्व मिलता रहना चाहिए ताकि हमारा समाज भी आगे आए। जिस तरह से हम तन मन धन से अपने देश की सेवा करते हैं, उसी प्रकार हमारे आने वाले जो पीढ़ियाँ हैं उन्हें कहीं ना कहीं सहूलियत दी जाए। तो अब हम चाहते ये हैं कि अब 2022 में होने वाले चुनाव में हमारे जितने भी सैफी संगठन हैं आपस में एकजुट हों और ये तय करें कि हमें इतना परसेंट अब हमें प्रतिनिधित्व चाहिए सरकार में।
अच्छा, मुझे ये बताइए, आपकी अच्छी खासी जनसंख्या है सैफी समाज की, आप भागीदारी चाहते हैं। पिछली बार देखा जाए तो कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने गठबंधन किया और आज़ाद सैफी को दक्षिण से लड़ाया, लेकिन ऐसी क्या वजह मानते हैं कि आपके समाज के जो वो प्रत्याशी थे वो हार गए? ऐसी क्या समस्या रही आप इतने तादाद में होने के बावजूद भी?
देखिए साहब, थोड़ा सा तो हमारे साथ प्रॉब्लम यह है कि हमारे समाज में एजुकेशन की कमी है। जो बाहरी लोग उन्हें समझा देते हैं और गलत बातें उन्हें समझा देते हैं, वो जल्दी समझ में आ जाती हैं। लेकिन आइंदा हम बार बार ठोकरें खा चुके हैं और आने वाले टाइम में इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। हमारा समाज एकजुट होकर अपना हक लेगा।
तो बिल्कुल जो सैफी समाज के लोग हैं इकट्ठा होकर हक चाहते हैं। युवा भी मेरे साथ मौजूद हैं। अच्छा, ये बताइए, युवाओं की तादाद है और युवा ऊर्जा से ही देश चलता है। आज देखा जाए तो युवाओं की भागीदारी को लेकर के भी मंथन किया जा रहा है। हालांकि अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी युवा है, चौधरी जयंत सिंह युवा है, कांग्रेस के राहुल गांधी युवा है। युवाओं की आप किस तरीके से भागीदारी चाहते हैं? आप, आप क्या इन लोगों से इत्तेफाक रखते हैं? चूंकि देखा जाए तो आपके कैंडिडेट जो 2017 के चुनाव से हार गए थे, ऐसी क्या वजह रही?
मैं सैफी संघर्ष समिति राष्ट्रीय प्रवक्ता आसिफ भारती। हम 2017 में दक्षिण विधानसभा मेरठ से चुनाव लड़े। हारने का कारण हमारा रहा कि हमारे सामने कद्दावर नेता हाजी याकूब कुरैशी साहब भी थे और पूर्व वर्तमान विधायक बीजेपी के थे। तो हमारा हारने का कारण तो ये था कि हमारे सामने कद्दावर नेता बीजेपी के थे और जिसमें हमारे खिलाफ गलत अफवाह उड़ाई गई कि कैंडिडेट बाहर का था, भारी है, और जिसमें ये कैंडिडेट अफवाह उड़ाई गई कि आज़ाद सैफी बैठ गए। लेकिन एंड वक्त तक भी हमने संघर्ष किया और संघर्ष करने के बाद हम उन लोगों को, हमने अपनी हैसियत बताई, उन लोगों की औकात दिखाई कि हमारी हैसियत क्या है और हमारी औकात क्या है और हम क्या, हम किस भूमिका में हैं और हमारी ताकत क्या है, हम आने वाले 2022 में क्या कर सकते हैं। हमने उन लोगों को दिखाया। हम हारे नहीं, हमारी हार में भी जीत है, क्योंकि हमारा तेरह दिन का चुनाव था और जो हमारे सामने कैंडिडेट था वो पिछले दस साल से तैयारी कर रहे थे। दस साल की तैयारी और हमने तेरह दिन में उनको हराया, तो हमारी हार नहीं, हमारी हार में भी जीत थी और हम सत्तर प्लस हुए। इंशाअल्लाह अब हम तीस से पैंतीस सीट उत्तर प्रदेश के अंदर हमारी ऐसी हैं जिनमें हम हराने और जिताने का काम करते हैं। हमारी वोट से ही विधायक बनता है और हमारी वोट से ही विधायक वहाँ हारता है। और दस से पंद्रह सीटें ऐसी हैं जहाँ पर अगर हम अपने ही बल पे चुनाव लड़ें तो इंशाअल्लाह दस से पंद्रह विधायक हम अपने निकाल सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर।
बिल्कुल, जो सैफी समाज की भागीदारी है उसका इन्होंने विश्लेषण बताया। आप ये बताइए, कोरोना भी चल रहा है और आप बुजुर्ग भी हैं, इतना बड़ा फंक्शन रहा, आप आए, आपके अंदर कहीं ना कहीं ललक है, और किस तरीके से सैफी समाज को चाहते हैं, कैसा भविष्य हो समाज का?
मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सैफ़ी एक्स जर्नलिस्ट हूँ और सन उन्नीस सौ पचहत्तर से पहले से ही सैफ़ी समाज को जोड़ने का काम कर रहा हूँ। आज ये सैफ़ी संघर्ष समिति मेरठ ने प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, लोग हिस्सा ले रहे हैं और हमें सबसे ज़्यादा पुरानी तलखियों को, पुरानी जो अपनी गलतियों को नज़रअंदाज करते हुए आगे आना चाहिए, एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए और जो हमारे समाज के बुज़ुर्ग हैं उनको हमें तवज्जो देनी चाहिए। जब तक हम बुज़ुर्गों का साथ लेकर आगे नहीं चलेंगे, जब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे। दूसरी बात, हमारे अंदर जो एजुकेशन की कमी है, वो चाहे दीनी हो, दुनियावी हो, इस कमी को हमें दूर करना है। अपने बच्चों को हमें ज़्यादा से ज़्यादा तालीम दिलाना है। हमारे बच्चों के अंदर अगर तालीम होगी तभी ये सियासी पार्टियाँ हमें तवज्जो देंगी, वरना इससे पहले ये हमें तवज्जो नहीं देंगी। और अगर सियासी पार्टी चाहे कांग्रेस हो, चाहे वो भारतीय जनता ही पार्टी क्यों ना हो, हमें ताबेदारी नहीं चाहिए, हमें साझेदारी चाहिए और साझेदारी चाहिए हमें आबादी के तनासुब से, परसेंटेज के हिसाब से। तो जो पार्टी भी हमें साझेदारी देगी हम उसको समर्थन करेंगे और करते रहेंगे। बस मेरा यही कहना है, सब लोगों को मिलके आगे आके काम करना चाहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
तो बिल्कुल ये 2022 के लिए रास्ता इन लोगों ने साफ कर दिया है। जो इनको तवज्जो देगा उसको सैफी समाज सपोर्ट करेगा, जिताने का काम करेगा। आप बताइए कहाँ चाहते हैं सैफी समाज को, उसके लिए क्या चाहते हैं? आज इतनी बड़े स्तर पर मीटिंग की गई है, चुनाव भी सर पर है, ऐसे में क्या रणनीति है आगे की और किस तरीके से आप लोग करेंगे?
देखिए, रणनीति यह है <clears throat> कि कोई भी पार्टी हो, उसमें बीजेपी हो, बसपा हो, सपा हो, कांग्रेस हो, वोट तो हर सैफ़ी का चाहती हैं, लेकिन सैफ़ी के लिए क्या कर रही है? कुछ नहीं कर रही। हमारे 18 साल 19 साल के बच्चे हो गए, किसी का वोटर आईडी कार्ड नहीं बनवाती कोई सी भी पार्टी, किसी का आधार कार्ड नहीं है। तो ये सब चीज़ों पे काम करे कोई भी पार्टी, इंशाल्लाह हमारे समाज के जो भी होगा, जो भी हमारे लिए काम करेगा, हम उस पार्टी को सपोर्ट भी कर सकते हैं।
देखिए ये अगर समाज की बात की जाए तो जिस तरीके से आप आरक्षण की मांग कर रहे हैं, वैसे ही अब राजपूत मांग करने लगेंगे, वैसे ही अंसारी मांग करने लगेंगे, तमाम लोग इस तरह से मांग करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं ये भी गलत होगा और कहीं ना कहीं ये मिसगाइड होने वाली बात होगी।
देखिए, बिरादरी कोई भी हो, आरक्षण तो मुसलमानों को चाहिए चाहिए, और मुसलमान उसका हकदार भी हैं। हर चीज़ में, हर जगह मुसलमानों का पूरा योगदान होता है, इसलिए आरक्षण मुसलमान को चाहिए। सैफियों को सैफियों के हिसाब से, हर बिरादरी को हर बिरादरी के हिसाब से चाहिए।
तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा।
तो बिल्कुल सीधे तौर पर अगर बात की जाए आरक्षण की तो जाहिर तौर पर समाजवादी पार्टी आ, आ, मुस्लिमों को कहीं ना कहीं कैंडिडेट बनाने का काम करती है। उसके अलावा जो पार्टियां हैं वो आ, दूर रखने का काम करती है। ऐसे में इन लोगों ने अब एक मुहिम ये शुरू की है कि मुस्लिमों को चुनाव में आरक्षण चाहिए, खासतौर से सैफी समाज और समाज को डिवाइड कर करके उन्हीं के हिसाब से आरक्षण की मांग कर रहे हैं। आप क्या चाहते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, मैं मेरठ महानगर अध्यक्ष इमरान सैफ़ी और हमारे ये आज मुद्दे पर जो बात हुई है सैफ़ी संघर्ष समिति के बैनर तले, वो समाज को जागरूक करने के लिए भी की गई है और राजनीति के अंदर हिस्सेदारी के लिए भी की गई है। और अब से पहले सैफ़ी समाज का सिर्फ वोट लेकर इस्तेमाल किया गया है और सैफ़ी समाज को कभी कुछ नहीं समझा गया और ना ही उन्हें आज तक कुछ दिया गया। पिछले दो विधानसभाओं में सैफ़ी समाज ने ये बता दिया है कि सैफ़ी समाज कोई कमज़ोर समाज नहीं है जो सिर्फ वो ताबेदारी ही करता रहे। अब आगे से ऐसा नहीं होगा और सैफ़ी समाज ने यह तय करा है कि हम ताबेदारी नहीं, हमें हिस्सेदारी चाहिए। इसलिए हमें जैसे मेरठ के अंदर सात विधानसभा सीटें हैं तो हमारी मांग ज़्यादातर ये है कि यहाँ पर हमारे सैफ़ी समाज की पकड़ ज़्यादा है, तकरीबन तीन विधानसभा सीटों पर हमें टिकट चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो। इसके लिए हम काम कर रहे हैं और टिकट हमें ज़रूरी है क्योंकि राजनीतिक तौर पे हमें हिस्सेदारी की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा समाज दबा कुचला समाज है, तो इसे आगे लाने के लिए राजनीति कहीं ना कहीं आनी चाहिए। अगर हमारे सांसद विधायक संसद में विधानसभा में बैठेंगे तो वो अपनी समाज के बारे में बात करेंगे। जैसे मिसाल के तौर पे अभी बुनकर समाज ने एक आंदोलन चलाया और फ्लैट रेट पे उन्होंने सरकार बीजेपी की चल रही है, लेकिन उन्होंने अपनी बात मनवाने का काम किया है। और अगर कल को हम भी इसी तरीके से आगे हम सैफ़ी समाज इकट्ठा होगा, संगठित होगा, तो कल हम भी विधानसभा में और चाहे राज्यसभा में अगर हमारे आदमी अपने प्रतिनिधित्व करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारा समाज आगे बढ़ के जाएगा और ये कामयाब होगा।
सैफी संघर्ष समिति।
ताबेदारी नहीं, हिस्सेदारी चाहिए। इसी बात को लेकर के इतने बड़े स्तर पर यहाँ मीटिंग की गई है। हालांकि इस मीटिंग के माध्यम से ये मीटिंग आगे क्या रंग लाएगी, 2022 में इसका क्या इफेक्ट होगा, ये आने वाले समय में मालूम पड़ेगा। मेरठ से अपने सहयोगी रियासत के साथ Manohar Chauhan, news world India.
फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए newz world india.